भारत में स्थीत सोमनात मंदीर के नीचे कुछ ऐसा निकला जो अविश्वसनी था। इसके बाद सोमनात मंदीर के ट्रस्ट की मिटिंग में प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने प्रभास पाठक और सोमनात में पुरा तत्व का अध्यन करने का सुझाव दिया। जिसके बाद रिसर्च हुई और पाच करोड की मसीन लगा दी गई और जो सच सामने आये उसमें दुनिया भर के वेग्यानिकों को हिला कर रख दिया। आखिर क्या था ऐसा उसमें जिसने भारत सरकार को भी हैरानी में डाल दिया। इन सभी सवालों के जवाब हम वीडियो मे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। दोस्तों यदि सोमनात मंदीर को रहिष्यों का मंदीर भी कहा जाए तो गलत नहीं होगा। यह मंदीर गुजरात के सोराष्ट छेत्र के वेरावल बंदरगाह में स्थीत है। वेदों के अनुसार इस मंदीर का निर्मान स्वयम चंद अखिर ऐसा क्या निकला जिसने भारत सरकार को हैरानी में डाल दिया। यह बताने से पहले आपको हम यह बताते हैं कि सोमनात मंदीर के प्रांगण में दक्षिन में समुद्र के किनारे एक स्थम्भ है जिसे बान स्थम्भ कहा जाता है। जो बेहदी प्राचीन है छटी सता गया है। लेकिन ये कोई ने जानता कि इसका निर्मान कब हुआ था, किसने कराया था और क्यों कराया था। मंदीर के अनेक रहस्यों की तरह यह भी एक रहस्य है जो वेग्यानिकों के होस उड़ा देता है। जानकार बताते हैं कि ये मान स्थम्भ एक दिसा दर्सक इस्थ उड़तिनमार्ग। इसका मतलब ये है कि समुद्र के इस बिंदू से दक्षिन द्रो तक सीधी रेखा में एक भी ओरोध या बाधन नहीं है। कहने का मतलब ये है कि सीधी रेखा में कोई भी पहाड या भुकंड का टुक्ड़ा नहीं है। अब जो वेग्यानिक सनातन धर्म की महनता नहीं मानते उन वेग्यानिकों के लिए सबसे बड़ा सवाल यह है कि आकिर उस काल में कैसे लोगों को यह जानकरी थी कि दक्षिन ध्रो कहा है और धरती गोल है कैसे उन लोगों ने इस बात का पता लगाया होगा कि जिस जगे पर स इसी के पास नहीं है अब बात करते हैं सोमनात मंदिर के नीचे दफन रह्ष्यों के बारे में आज तक की रिपोर्ट के अनुसार आयाटी गांदिनगर के कई एक्सपर्ट के जरिये पाच करोड से भी जादा लागत की बड़ी-बड़ी मसीने यहां लगाई गई थी जिसम सानक व्यध्यानिकों को सोमनात मंदिर के नीचे से वाइब्रेशन मिलने लगे सोमनात मंदिर की जगेंपर 2 मेंटर से लेकर 12 म Means तक जी पी आ इन्वेस्टिकेशन किया गया सर्वे की स्थापित तकनिक से बिना खुदाई कराय जमीन से 15 मीटर नीचे तक की सभी जानकरिया आसाली से मिल जाती है जहां जमीन के नीचे से वाइब्रेशन आ रहे थे उसी वाइब्रेशन की स्टडी करके टीम ने अपनी रिपोर्ट तयार की थी जब सोमनात मंदिर के नीचे जीपियार से सूट किया गया तो विग्यानिकों को मंदिर के ठीक नीचे तीन मंजिला इमारत मेली जिसे देखकर सबके हो सुड़ गए यहां भुगर्भ में तीन मंजिला इमारत होने की बात सामने आई है जिसमें पहली मंजिला इमारत 0.5 मीटर، दूसरी मंजिल 5 मीटर और तीसरी मंजिल 0.5 मीटर की गहराई में है इन सबुतोंने वेग्यानिकों को भी हैरानी में डाल दिया ऐसा इसलिए क्योंकि एक मंदीर के नीचे तीन मंजिला इमारत होना कोई साधरन बात नहीं है। इस पूरी घटना का खुलासा आयाटी गांधिनगर और आर्केलोजिस्ट डिपार्टमेंट के जरिये किये गए संसोधन में हुआ। इस सूतर में पता चला कि देश के करोड़ पाठक सोमनात के गव लोगधाम में आये हुए गीता मंदिर के आगे के हिस्से से लेकर हिरन नदी के किनारे तक हुए शर्वे में भूगर्व के अंदर एक पक्की इमारत होने की बात सामने आई है। ये रिपोर्ट जैसे ही भारत सरकार को मिली तो भारत सरकार भी हैरानी कि आखिर कैसे सोमनात मंदिर की नीचे यह तीन मंजिला इमारत हो सकती है। आखिर इस सोमनात मंदिर में ऐसी क्या बात थी जिसके कारण आक्रमन कारियों ने इस मंदिर को बार बार लूटा और तोड़ा। ऐसे में सोमनात मंदिर की नीचे भूमिगात इमारतों और जो आज भी हमारे लिए अंजान है आपका इस विशाय में क्या सोचना है कमेंट सेक्षन में जरूर बताना और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बोधबो धन्यवा करो CAPTION आपका प्याद करना प्या सेक्षников वीडियो जरूर यदाल कर दो इंदादा हुआ इख ङु knock-पका घंचे July